आज हम बनाएंगे हैदराबादी शादियों में मिलने वाली स्ट्रॉबेरी की खी तो बहुत सिंपल है यहां पर देखें मैंने 500 ml दूद ले लिया था और उसको मैंने बॉइल कर लिया बॉइल करके मैंने इसको यहां पर रख दिया और यहां पर मैंने 100 g खोया लिया है यहां पर लिया है राइस चावल जो भी घर में आप नॉर्मल यूज करते है वह वाला चावल या तो फिर आप बासमती राइस ले लो उससे ज्यादा अच्छा तेस्ट आता है तो मैंने यहां पर लिया है तो मैंने दो गंटा पहले पानी में भूगो के रख दिया था शोग करीब होगा pop और यहां पर मैंने स्ट्रावेड़ी लीए है एक कप की स्ट्रावी दिन लिए हैं तो यह चाड़ दिन पूरानी प्लाइता मारकिट से में दूर केशा में तो सब्सक्राइब हो बनाने का तरीका बताएंगे अब पहले स्ट्रॉबरी और शुगर इसको हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे शुगर अब अपने टेस्ट की साब से ले लीजेगा और इसको हम अच्छे से अभी मेल्ट कर लेंगे शावल है इसको अभी हम पीस कर लेकर आएंगे यहां पर देखें, strawberry sauce जो है, वो अच्छे से बनकर ready हो गया है, इसी तरीके से होना चाहिए, कि जो strawberry है, वो अच्छे से melt भी हो जाए, और हलके हलके से इसमें chunk फ्रेजर, तो अब हम बनाएंगी खीर, यहां पर देखें, मैंने half liter जो दूद था, वो मैंने एक walk में डाल दिया यहां पर देखें, मैंने इसके इंदर, चावल जो है वो डाल दिया है, अब चावल पकने तक हम इसको अच्छे से पका लेंगे, इसमें शूगर आप डाल दीजिए, अपने टीस्ट की हिसाब से, ज़रा ध्यान से ही डालना क्योंकि हम ने स्ट्रॉबेरी में भी शूगर तो अब इसको हम अच्छे से बॉइल आने देंगे और शुगर मेल्ट हो जाए और चावल जो है अच्छे से अंदर का पक जाए, और चावल भी आपने ऐसे पीसने है, इसके अंदर के एकदम थोड़े से धरदर हो, फिरने टाइप में इसको बारीक में पीसने है, आपने अच्छे से हलके रखना है चावल को, अब इसको पका पर देखिए, राइस जो है अच्छे से पक चुके है, थोड़ी सी गाड़ी भी हो गई है, खीर हमारी, अब इसके हम आड़ करेंगे मावा, खोया या मावा जो भी आप लोग बोलो, यह डालेंगे, अब चाओ तो पह मावा जो है, इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है, अभी गैस का फ्लीम जो है, बन कर देंगे, गैस का फ्लीम हमेशा बन करने के बाद में ही, आपने यह स्क्रॉबरी जैम डालना है, या फिर सॉस जो भी बोलो, आप वह स्मूए डालना है, अगर आप चलते वे उसमें डाल हो गया है, पहले इसको अच्छे से मिक्स कर लें, तो यहां पर देखें, यह हमारी शादियों वाली स्ट्रॉबरी खीर जो है, वो बन कर रेडी हो गई है, लेकिन अभी इसमें चीज है, इसको सॉफ करेंगे हम, और सेकंड चीज यह है कि आप चाहो तो इसके अंदर इमल् चाहो तो इसमें अल्ड़ी होगा, चाहिए तो आप फिर इसके अंदर स्ट्रॉबरी एड कर सकते हो, चाहो तो फ्लेवर भी आड कर सकते हो, जो बनाते हैं, वो लोग थोड़ा सा इमल्शन आड करते हैं, यह अगर आप अपर देखिए हैं, हैदरा बादी वेडिंग्स में मिलने वाली स्ट्रॉबरी खीर बनकर रेडी है, तो चलिए अगर आपको मेरी रेसेपी अच्छी लगी होगी, तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेर कीजिएगा, और मेरे चानल को ज़रू सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अल्ला हाफिस